हेलो स्टूडेंट्स, आज हम फिर से आपकी school planning and management subject के अंतर्गत नए टॉपिक स्कूल मैनेजमेंट पर चर्चा करेंगे। विद्यालय प्रबंधन क्या होता है? विद्यालय प्रबंधन की जब हम बात करते हैं तो उसको हम चाहे विद्यालय प्रबंधन कहें या शैक्षिक प्रबंधन कहें तो शैक्षिक प्रबंधन या विद्यालय प्रबंधन का जो तात्पर्य है वो ये है कि मुख्यतः उपलब्ध जितने भी हमारे पास दो तरीके के संसाधन हैं, भौतिक और मानवीय संसाधन, इनका आपस में समन्वय स्थापित करने की जो प्रक्रिया है वो हमारी प्रबंधन कहलाती है। और प्रबंधन जो है वो मुख्यतः नियोजन के पश्चात आने वाली प्रक्रिया है। पहले हम प्लानिंग करते हैं, उसके बाद हम चीज़ों को मैनेज करते हैं। प्रबंधन में निष्ठा, श्रम और ईमानदारी से चलने वाली एक प्रक्रिया है। किसी भी कार्य को जब हम संबंधित व्यक्ति के द्वारा पारस्परिक सहयोग से कुशलतापूर्वक संपन्न कराने की जो प्रक्रिया है वही हमारी प्रबंधन कहलाती है। क्योंकि विद्यालय जो है वो अपने लक्ष्य की प्राप्ति हेतु गुणवत्तायुक्त संसाधनों के नियोजन की क्षमता और उनको इम्प्लीमेंट करने को ही विद्यालय प्रबंधन कहता है। विद्यालय प्रबंधन या शैक्षिक प्रबंधन जो है उसमें ये दो शब्द हैं, शैक्षिक और प्रबंधन, जिसमें शैक्षिक का तात्पर्य है शिक्षा से और प्रबंध का तात्पर्य है हमारे ऐसे लोगों से, ऐसे दृष्टिकोण हैं भांति भांति के, जिसमें हम सामान्य रूप से अगर देखें तो प्रबंध का हम ये अर्थ मानते हैं कि लोगों से कार्य कराने की क्षमता को हम प्रबंधन कहते हैं। तो साथ ही साथ सामान्य अर्थ ये भी माना जा सकता है कि हम जो अपने लक्ष्य या उद्देश्य जो बनाते हैं उनकी पूर्ति के लिए संस्था के कार्यकर्ताओं के व्यक्तिगत और सामूहिक प्रयासों से नियोजन, संगठन, निर्देशन और नियंत्रण, ये सब जो हैं लक्ष्य प्राप्ति से संबंध रखते हैं। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि शैक्षिक प्रबंध जो है वो शिक्षा से जुड़े हुए पहलुओं की व्यवस्था या प्रबंध से है, क्योंकि शैक्षिक प्रबंध के द्वारा शिक्षण व अधिगम के लिए न केवल भौतिक व मानवीय संसाधनों की व्यवस्था की जाती है, बल्कि उनमें इस प्रकार का समन्वय भी स्थापित किया जाता है जिससे हमारे जो मुख्यतः उद्देश्य हमने निर्धारित किए हैं उन उद्देश्यों की हम प्राप्ति कर सकें। जैसा कि महान विद्वान जे बी सीयर्स ने भी कहा है कि शैक्षिक प्रबंधन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसका संबंध ऐसी व्यवस्था करने से है जिसमें संपूर्ण शैक्षिक कार्यक्रम सफलतापूर्वक व्यवहारिक रूप से संपन्न हो सके। तो जाहिर सी बात है कि इसको हम एक प्रोसेस मानते हैं और ये ऐसी प्रोसेस है, इसमें ऐसा हम काम करते हैं, ऐसा हम मैनेजमेंट करते हैं, ऐसी व्यवस्था करते हैं, चीज़ों को सिस्टमेटिक करते हैं कि जितना भी हमारा एजुकेशनल प्रोग्राम हमने बनाया है, उस एजुकेशनल प्रोग्राम को सक्सेसफुली रन करने के लिए, साथ ही साथ उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए हम कार्य करते हैं। तो ये हम प्रक्रिया जो है वो हमारी शैक्षिक प्रबंधन कहलाती है। दूसरे हमारे विद्वान हैं लूथर गलिक के अनुसार, इनका भी कहना है कि शैक्षिक प्रबंधन सत्ता का औपचारिक ढांचा है, जिसके अंतर्गत हम निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए विभागीय कार्यों को क्रमबद्ध रूप में विभाजन करना, परिभाषित करना तथा समन्वित करना सम्मिलित होता है। तो इसमें भी वही सारी इनके अनुसार भी यही कहने का अर्थ है कि शैक्षिक प्रबंधन जो है वो जो अथॉरिटी है, जो पावर है, उसका एक फॉर्मल स्ट्रक्चर है जो अपने उद्देश्य निर्धारित कर चुका है कि उसे शिक्षा के क्षेत्र में कार्य करना है, लोगों को शिक्षित करना है। तो उसके जो निश्चित उद्देश्य हो गए हैं उनकी प्राप्ति के लिए जितने भी विभाग में विभाग बनाए गए हैं, उन विभाग के जो भी कार्य हैं उनको हम serial wise systematic work distribute करके और उनकी एक्चुअल क्या वर्किंग है उसको डिफाइन करने के साथ, और जितने भी हमारे इस तरीके के डिपार्टमेंट्स हैं जिनमें कार्य होता है, चाहे वह हमारे तीन जैसे मुख्यतः किसी संस्था के होते हैं, पहला एकेडमिक, दूसरा एडमिनिस्ट्रेशन और तीसरा फाइनेंस। तो ये तीन ऐसे क्षेत्र हैं प्रबंधन के जिनको तीनों को मिलाकर सम्मिलित करके ही इस प्रक्रिया को हम अपने उद्देश्यों के प्राप्त कर सकते हैं। अदरवाइज़ क्या है कि हम जब तक चीज़ों को व्यवस्थित नहीं करेंगे व्यवस्था बनी रहेगी। दूसरी हम बात करते हैं शैक्षिक प्रबंधन की प्रकृति की। प्रकृति की जब हम बात करते हैं तो शिक्षा में प्रबंधन जो है वो उद्देश्यपूर्ण होता है। तो ज़ाहिर सी बात है कि जब हम किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए विद्यालय की स्थापना करते हैं तो उसके अंतर्गत आने वाली शिक्षा में जो प्रबंध की प्रक्रिया है वो भी उद्देश्यपूर्ण होगी, क्योंकि हमने जिन भी मानवीय संसाधनों एवं भौतिक संसाधनों का चुनाव किया है उनमें आपस में समन्वय और सामंजस्य बिठाकर हमें अपने उद्देश्य की प्राप्ति करनी है। तो ज़ाहिर सी बात है कि प्रबंधन जो है वो भी एक प्रक्रिया है, उसी में निहित होने वाली, और वो भी प्रक्रिया जो है वो क्या होगी, उद्देश्यपूर्ण होगी। दूसरा पॉइंट है, शिक्षा में प्रबंधन जो है वो हमारे सामूहिक प्रयासों का फल है। इसमें हम दोनों बातें कह सकते हैं। अक्सर ये होता है कि सामूहिक प्रयास पर हम इसलिए बल देते हैं क्योंकि सभी लोग अपने अपने स्तर का कार्य करते हैं।
जैसे शिक्षक अपना कार्य करता है, छात्र अपना कार्य करता है, प्रबंधन के लोग अपना कार्य करते हैं, प्रशासन के लोग अपना कार्य करते हैं, शिक्षकेतर कर्मचारी अपना कार्य करते हैं तो होता तो वो एक पर्टिकुलर हर एक आदमी का व्यक्तिगत है, लेकिन वो जो प्रक्रिया है वो एक रूप में हमको सामूहिक रूप से दिखाई देती है, क्योंकि विद्यालय में किसी एक शिक्षक के पढ़ाने से ही बच्चे का सर्वांगीण विकास नहीं हो जाता। तो इसलिए समस्त शिक्षक पढ़ाते हैं तो ज़ाहिर सी बात है वो समस्त कार्य जो है वो सामूहिक कार्य के रूप में परिणत हो जाता है। साथ ही साथ प्रबंधन जो है वो एक विशिष्ट प्रक्रिया मानी गई है, तो ज़ाहिर सी बात है कि जो हमारा शिक्षा की जब हम बात करते हैं तो वो उसमें विशिष्टता है ऑलरेडी, और जब हम विशिष्टता की बात करेंगे तो वो प्रोसेस भी हमारी विशिष्ट कहलाएगी, क्योंकि हम इसमें छात्रों को शिक्षित करने का कार्य करते हैं, जितने भी मानवीय और भौतिक संसाधन हैं उनको उनको व्यवस्थित करने का कार्य करते हैं, तो इस वजह से ये प्रक्रिया जो है वो विशिष्ट रूप धारण कर लेती है। प्रबंधन की आवश्यकता सभी स्तरों पर है, तो ज़ाहिर सी बात है कि प्रबंध जब तक नहीं होगा चीज़ों का तो कोई भी संसाधन वो बेकार हो जाएगा। तो इस वजह से आवश्यकता है कि ताकि हम प्रबंधन की मदद से हम अपने लक्ष्यों की प्राप्ति कर सकें। संगठन की आवश्यकता है नेक्स्ट पॉइंट, तो संगठन भी ज़ाहिर सी बात है कि संगठन में सभी लोग आते हैं, चाहे वो उच्च वर्ग वाले हों, चाहे वो निम्न वर्ग वाले हों, चाहे कोई भी हो, सभी लोगों के द्वारा ही संगठन निर्मित करना है और संगठन जब होगा तभी हम उन संगठन के लोगों को व्यवस्थित कर पाएँगे, अर्थात उनको हम प्रबंध की प्रक्रिया में सम्मिलित कर पाएँगे। नेक्स्ट है समयानुसार प्रकृति में बदलाव आता रहता है, तो ज़ाहिर सी बात है कि जैसा मैनेजमेंट जब हमारे लिए जैसी आवश्यकता होती है वैसे हम चेंजेस परिवर्तन करते रहते हैं कि जब हमें किसी पर्टिकुलर कोर्स के अधीन किसी चीज़ की आवश्यकता होती है, किसी पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट की या सिलेबस की या जिस भी जैसी आवश्यकता होती है वैसे हम उसमें चेंजेस करते रहते हैं। प्रक्रिया ज़ाहिर सी बात है कि प्रबंधन की प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है, जब तक संसाधन रहेंगे उपलब्ध उन लोगों को व्यवस्थित क्रमबद्ध रूप से कार्य कराना एक प्रक्रिया ही कहलाती है। नेक्स्ट है एक जन्मजात और अर्जित प्रतिभा भी है, तो ज़ाहिर सी बात है कि प्रबंध करने की क्षमता जो है वो हमारी खुद में भी होती है, जन्मजात होती है। हम धीरे धीरे अपने लिए चीज़ों को खुद, जैसे हमें भूख भी लगती है तो बच्चा जब भूख लगता है तो वो अपना मैनेज प्रबंध खुद कर लेता है, उसे पता हो जाता है कि धीरे धीरे कि जब बच्चा रोएगा तो उसे भोजन मिलेगा। तो इसका तात्पर्य है कि सामान्य रूप से अगर हम देखें तो वहाँ पर वो बालक भी जो है बेजुबान है, वो भी अपने खाने का, अपने भोजन का प्रबंध इस तरीके से कर रहा है कि उसे पता है कि उसे क्या करना है, कौन सी प्रक्रिया का पालन करना है जिस वजह से उसे भोजन की प्राप्ति हो। तो ये धीरे धीरे हम जन्मजात भी होती है और साथ ही साथ जैसे जैसे हम समाज में रहकर लोगों के बीच सीखते हैं, जैसे जैसे हमें अनुभव होते जाते हैं वैसे वैसे हम अर्जित करना भी सीख जाते हैं।
नेक्स्ट है प्रबंधन जो है वो एक विज्ञान और कला भी है। तो ज़ाहिर सी बात है कि अभी हमने ऊपर भी बात की थी, जब वो विशिष्ट प्रक्रिया है तो वो ज़ाहिर सी बात है कि वो विज्ञान के क्षेत्र में अवश्य आएगी। क्यों? क्योंकि प्रबंधन में हम अक्सर जो है कहीं ना कहीं किन्हीं न किन्हीं सिद्धांतों पर कार्य करते हैं, नियमों पर कार्य करते हैं, लोगों को समझाने का प्रयास करते हैं। जहाँ पर नियमों और सिद्धांतों की बात आती है वहाँ पर विज्ञान समाहित ही होता है। कला की जो बात कही गई है वो कला भी इसलिए है क्योंकि प्रबंध करना व्यक्तियों का जो व्यवहार है, जो नेचर है, जो प्रकृति है, सबकी भिन्न भिन्न होती है और सभी व्यक्तियों की प्रकृति को समझकर, संभाल कर उनको आपस में समन्वय और सामंजस्य बिठाना भी जो है वो हमारी क्या कहलाएगी, एक कला कहलाएगी। नेक्स्ट है हमारा प्रबंधन एक व्यवसाय के रूप में। तो ज़ाहिर सी बात है कि आज हम जैसे आई I am वगैरह के संस्थानों को खोला गया है तो ये आगे चलकर क्या है, ये हमारे एक व्यवसाय के रूप में भी कार्य कर रहे हैं कि हम चाहे दुकान हो चाहे कोई व्यवसाय हो, उन सबको हम व्यवसाय के रूप में ही हम प्रबंध भी करते हैं। वहाँ पर भी ऑफिस में भी जितनी भी हमारे जो कॉरपोरेट सेक्टर्स हैं वहाँ पर भी प्रबंधन की बहुत आवश्यकता होती है। वहाँ भी उनके जो उतने भी भौतिक और मानवीय संसाधन हैं उनको वो सही तरीके से उपलब्ध कराने के बाद अपने उद्देश्यों की प्राप्ति करते हैं। अंत में है शिक्षा में प्रबंध एवं सामाजिक उत्तरदायित्व के रूप में। तो ज़ाहिर सी बात है कि जब हमें आ, समाज के लोगों के उत्तरदायित्व को समझेंगे और समाज की आवश्यकताओं की पूर्ति करने का प्रयास करेंगे तो समाज जो है उसमें प्रबंध करना आवश्यक हो जाएगा कि समाज की आवश्यकता क्या है और समाज के लिए हमें किस प्रकार के प्रबंध करने हैं। तो ज़ाहिर सी बात है कि शिक्षा में प्रबंध जो है वो एक सामाजिक उत्तरदायित्व भी है। साथ ही साथ शुद्ध अथवा व्यवहारिक विज्ञान के रूप में तो ज़ाहिर सी बात अभी हम पहले भी विज्ञान की बात कर चुके थे। प्रणाली एक सिस्टम है जिसमें सभी लोग अपने अपने अकॉर्डिंग काम करते हैं, जिसका भी जो भी कार्य निहित है वो अपने अपने अनुसार अपने कार्यों को परिणाम स्वरूप रखता है। नेक्स्ट है हमारे प्रबंधन एक सार्वभौमिक क्रिया है। तो सार्वभौमिक वही हाल है कि छोटे से छोटे स्तर से बड़े से बड़े स्तर तक अगर हम देखें तो प्रबंधन जो है वो हर जगह उपलब्ध है, हर जगह वो मौजूद है। क्योंकि अगर क्लासरूम में एक छोटी सी चीज़ चौक के उपलब्ध करने से और अंतिम परिणाम बच्चे के उपलब्ध होने तक की पूरी प्रक्रिया में जो है वो प्रबंधन की ही भूमिका रहती है। तो इस तरीके से प्रबंधन जो है वो शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ही महत्व रहता है, क्योंकि प्रबंधन का ही कार्य है कि वो पहले अपने उद्देश्यों को निर्धारित करे और उस किसी योजना का चुनाव करे और उस योजना के तहत अन्य संसाधनों को उपलब्ध करने का प्रयास करे और उन संसाधनों के द्वारा अपने उद्देश्यों की प्राप्ति करे। तो प्रबंधन जो है वो एक मुख्य तत्व है जिसके द्वारा ही आगे की प्रक्रिया निर्धारित होती है।